ताजा तर्न खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें मैं इसलामोदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाट एंस मुम्रा शहर में टीवी के मरीजों की हालत बस से बत्तर होते जा रही है हमने आपको पिछले दिनों दिखाया था कि किस तरह से टीवी के मरीजों को दवा नहीं मिलने की वज़े से उनकी हालत बिगड़ते ही जा र रही है सेंट्रल गवर्मेंट से टीवी की दवा ही नहीं मिल रही है हमने टीवी के मरीजों को दवा नहीं मिल रही है इस खबर को चलाई थी दो से तीन साल तक इलाज करा रहे टीवी के मरीजों को दवा ना मिलने की वज़े से मरीजों की तबियत अब बिगड़ते ही जा रही है कुछ लोगों ने डाइमन्ड हॉल के पास इस्थित टीमसी दवा खाने पर आधार काट डॉक्टर द्वारा मांगने की बात भी की थी टीवी के मरीजों को सेंट्रल गवर्मेंट से दवा नहीं मिल रही है और नहीं मनपा मरीजों को दवा उपलब्द करा रही है मुम मुम्रा प्रभाक समीति की सभपती अश्रीन राउत और मुहमद शाकिर टीवी के मरीजों के साथ हाथ में बैनर लेकर ठाने महानगर पालिका के बाहर विरोध किया और जल्द से जल्द टीवी के मरीजों के लिए दवा उपलब्द कराने की मांग की है यह तीनों सेंटर कभी दवा मिलता है तो कभी नहीं मिलता है इस वजह से इनकी बिमारी ठीक होने के बजाए और बढ़ते ही जा रही है वही दवा ना मिलने की वजह से टीवी के मरीज घम में डूबे हुए है और ठाने महानगर पालिका में दवा की मांग करते हुए शानू पठान ने कहा अगर मरीजों को दवा नहीं दी जाएगी तो महासभा में भी इसका आवाज उठाऊँगा वही शानू पठान को इसी दवरान मनपा कमीशनर संजीव जैसवाल ने भी जल्द से जल्द दवा मुहया कराने का अस्वाशन दिया है इस दवरान शानू पठान ने क्या बताया है जिस्ताना से मुम्रा शहर में टीबी के मरीज बढ़ते जा रहे हैं और दवा नहीं मिले तो आज आप लोग यहाँ पर महसभा पर क्या करने आए देखे ऐसा है कि मुम्रा कौसा के अंदर और बागी जादा तक टीबी के अंदर हुमें दवाएं उपलब नहीं है इसलिए आज महसभा के अंदर हम लोग मानेनिय मापौर और आयुक सबसे बताने आए कि टीबी के मरीजों की जान खत्रे में है बारा सुके लगबख टीबी के मरीज है उनकी जान खत्रे में कई महिनों से उनको दवाएं नहीं मिल रही है जबके 24 चे को सेंटर गवर्मेंट ने ओर्डर लिखा ली कि हम लोग जो टीबी की दवाएं जो सेंटर गवर्मेंट से आती थी हम उसको बंद कर रहे हैं पिर इसको अट्थावीस छे को मारश्टा गवर्मेंट ने लिखा ली कि हम लोग टीबी की दवाएं नहीं दे सकते हैं मान अगर हर मालेगन मान अगर पालेका खुद ले इसने हम यह बताने हैं कि जब मान अगर पालेका को ऐसा लेटर आ चुका है तो उसकी आमल बजाओनी तूरंत किया जाएं जिससे 1200 टीबी के पेशन्टों की जान को खत्रा है यही इसने हमने उनके सामने टीबी के पेशन्टों को लेकिया है जिनकी जान खत्रे में लगबख 1200 टीबी के मरीज़ों की जान खत्रे में ऐसा उनको बताने हैं कि टीबी के मर दवाएं वो उपलब नहीं है उनको प्रशाशन की आग खोड़ने की नहीं है हम लोग आज मासाबा के अंदर यह लिखे हैं आधार कार्ड की मांग की जा रहे कि अगर आपके पास आधार कार्ड है तो टीवी की दवाद दी जाएगी क्या आधार कार्ड अनिवार है लगना लेटर इश्यू हो चुका है तो हमरे पाद दावानी उपर से पेशंट लोग हमारे को दावाव की नहीं चिल उनके परिवार वाले आके हमसे लड़ाई कर रहे तो बिचार डॉक्तर का काम तो जीवन बचाना है उनका कसूर नहीं यह बस सही है कि उनको पेशंट के परिव परिवार घुशो में आते हैं और उनके चिड रहे लेकिन डॉक्तर को शवकphase करेंगे मानग…. पालिका और स्टेट गवर्मेंट इस पे तुरंद दिनने ले आज हम मान सकर सभा के अंदर बाहर ये प्रोटेस्ट कर रहे अंदरन कर रहे अगर टीबी की दवाएं उपलब नहीं हुई तो आने वाली मास सभा के अंदर हम अंदर हाउस के अंदर बैठेंगे अभी फिलहाल क करके उसको मंजूरी दे रहा हूं और आज एकल में उसकी मंजूरी हो जाएगी दो तीन दिन के आमन बजाओं नहीं हो के जितने भी टीबी के पेशन्ट है उनको दवाएं मिलने लगे ऐसा आश्वशन दिए इस तरह से आधार का इसू बताय जा रहा है कुछ लोगों के प और गौवाल ही नहीं आता है और आधार काड़ कर लिया जाता है ने अगर वो लोग ऐसे इस तरीके से और गलत काम कर रहे होंगे तो हम ऐसे बहुष की शिखायत करेंगे उनके उपह सकत सक्षा करवाई करने की मांग करेंगे कि आपको देना पड़ेगी तो देना पड़ेगी आपको चाहिए तो आप बाद में मगा लीजे निकिन आप उसके इसके वैसे सब्सक्राइब अंदर हैड आफिस के अंदर हैं कि प्राशाशन और सकतादारी को आग खुले जिदर टीबी का इलाज किया जाता है कल्यान शिलपाटा रोट पे जो ठाने महान अगर पालीका का रूंगना ले वो रूंगना ले का एक दिन कंडिशन जाके देखो आप भी जाके देखो क्या कंडिशन है उसमें पुरा पानी लिकित हो रहा है उसके उदर बेटने के लिए लोगों के लिए खुर्ची नहीं है और डॉक्टर के पास दवा ही नहीं है कितना लोग बमबम कर रहे हैं चक्कर काट रहे हैं और मेन पहला वह हस्पिटल का सुधार नहीं हो चाहिए क्योंकि 1908 में मने तीस साल पहला ठाने मान अगर पालेका ने यह हस्पिटल बनाया उसके उपर अभी तक चाराना घर्चा नहीं किया सिम्रन भालो जी कि लेट में पहले दो सार इलाज करी मेरी 24 मेंने की रिपोर्ट भी नॉर्मल आई तीन मैने बाद वापी से में गोटीबी हो गई और लास स्टेज है मेरा अभी कल से दवा चालो हुई साथ गोली है मेरी लेकर पास गोली दिये दो गोली दिये नहीं बहराल जो भी हो टीबी के मरीजों को दवा ना मिलने की वजह से उनकी जिंदगी दाव पर लगी हुई यह वहीं डॉक्टर दवा ना होने का मजबूरी बता रहे हैं टीबी की दवा मुफ्त में देने वाली सरकारों को यह देखना जरूरी हो गया है कि अब टीबी के मरीजों का क्या हाल हो रहा है नहीं इन्हें दवा मिल रही है बलकि बार बार इन्हें अस्पतालों का चक्कर लगवाया जा रहा है और इनकी बीमारी और भी बढ़ते ही जा रही है अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या ठाने महानगर पालिका के बाहर विरोध करने से क्या वाकई में टीवी की दवा उपलब्द हो पाएगी या फिर इन्हें हाउस में भी आवाज उठाना पड़े तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाट टाइम से